Hey guys, tastyveggie khana के किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि अगर मेरे पास कभी दूध नहीं होता है और बहुत कम क्वांटिटी दूध की होती है तो उसमें भी मैं अपनी कड़क ilaichi ki chai या अदरक की चाय कैसे बना पाती हूँ। तो ये देखिए, मेरे पास बहुत ही कम क्वांटिटी में आज दूध है। ये लगभग दो से तीन चम्मच के करीब दूध है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो। तो ये मैं पैन में, चाय के पैन में डाल रही हूँ और इसमें अब मैं पानी ले लूँगी और मैं थ्री फोर्थ कप पानी लूँगी। ये देखिए, थ्री फोर्थ कप पानी लिया मैंने और ये भी इसमें डाल दूँगी। अब गैस ऑन करेंगे हम और अब हम इसमें चाय की पत्ती, और आज मैं ilaichi ki chai बना बना रही हूँ तो इलायची पाउडर इसमें डालूँगी। तो चाय की पत्ती जितनी भी आप यूज़ करते हैं तो आप उतनी डाल लीजिए, पर मेरे पास ये एक टी बैग रखा हुआ है तो मैं ये इसमें डाल देती हूँ। और ये इलायची पाउडर मैंने घर में ही पीस के रखा हुआ था, तो ये इलायची पाउडर लगभग आधा चम्मच के करीब मैंने ये डाल दिया। और ये शक्कर, आप जितनी भी शक्कर यूज़ करते हैं अपनी चाय में वो इसमें डाल दीजिए। जैसे मैं दो चम्मच लेती हूँ तो ये एक चम्मच, ये दूसरी चम्मच, दो चम्मच हमने इसमें शक्कर डाल दी है। अब इसको हम आराम से खतकने देंगे। इसमें आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ढेर सारी चाय की पत्ती डालें तभी ये कड़क बनती है। मैं बहुत छो छो कम क्वांटिटी में दूध में बहुत ही कड़क आपको मज़ेदार चाय बना के दिखा रही हूँ यहाँ पे। तो अब हम इसे वेट करेंगे जब ये खतकना चालू हो जाएगी। सो गाइस, ये देखिए, ये मेरी चाय काफ़ी अच्छे तरीके से अब उबलने लगी है। इसको हम इस तरीके से हिलाते जाएंगे। और ये मैंने सबसे छोटा वाला जो मेरा गैस है उस पर रखी है और इस गैस को मैंने बिल्कुल भी कम नहीं किया है, ये फुल फ्लेम पर है और ये तब से उबले जा रही है। और इसे हमें तब तक उबालना है जब तक ये बहुत अच्छा डार्क कलर ना आ जाए इसमें और ये थोड़ी उबल के कम ना हो जाए, तभी हमारी ये गाढ़ी होगी। तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे और इसको इस तरीके से बीच बीच में हिलाते रहना है। सो गाइज़, ये कुछ मिनटों बाद ये देखिए, ये उबल उबल के इतनी डार्क हो गई है और काफ़ी क्वांटिटी इसकी कम हो गई है और मुझे इतनी डार्क ही चाय पसंद है। तो अब मैं इस स्टेज पे गैस बंद कर देती हूँ और मैं ये जो चाय है, ये मेरा कप है, इसमें मैं छान लूँगी। सो गाइज़, ये देखिए, आपको याद होगा हमने थ्री फोर्थ क्वांटिटी के करीब पानी लिया था और बिल्कुल दो से तीन टेबल स्पून के करीब दूध लिया था। और ये हमारी जो चाय बनी है ये लगभग आधा कप के करीब बनी है। तो आपने देखा बिल्कुल thode se dudh mein आप कितनी बढ़िया कड़क और गाढ़ी चाय बना के घर में तैयार कर सकते हैं। और ये बन, पीने में भी बहुत टेस्टी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर घर में ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.